इवनिंग। आज हम लोग LINUX MINT न्यू ओएस है वो मैं कैसे डाउनलोड करना और कैसे करना वो एक बार दिखा दूंगी। ये बहुत अच्छा है, LINUX ओएस जो है बहुत अच्छा फीचर्स है, नया फीचर्स है। तो कौन सा भी ब्राउज़र ओपन करिए और वहाँ पर टाइप करिए L I N U X Linux M I N T mint download and enter. और यहाँ पर देख सकते download Linux Mint two twenty one point two, उस पर क्लिक करिए। और यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग नीचे डाउनलोड ऑप्शन है और नीचे स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर आपको टॉरेंट डाउनलोड सिक्सटी फोर बिट दिखाई दे रही, तो वो क्लिक करिए। और मेरा यहाँ पर मैं ऑलरेडी you torrent download करके रखी, तो जो अब मैं I S O file download करी वो you torrent में ही मुझे पूरा डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगी। तो आप लोग भी you torrent नहीं है तो वो डाउनलोड करिए, क्योंकि ये डाउनलोड कंप्लीट पूरा you torrent में ही होंगी, क्योंकि ये टॉरेंट में कर रहे हैं हम लोग, डायरेक्ट डाउनलोड नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हैं you torrent में आ गया। मैं अभी two point eight one G B है I S O file, तो ओके करूँगी। यहाँ पर ओके करने के बाद यहाँ पर मेरा LINUX MINT डाउनलोड कंप्लीट हो गई। तो मैं अभी रूफस डाउनलोड कर रही। रूफस डाउनलोड होने के बाद यहाँ पर मैं दूसरा वीडियोस में भी मैं दिखाई रूफस कैसा डाउनलोड करना। तो रूफस ओपन करने के बाद यहाँ पर सेलेक्ट आपका LINUX MINT जो I S O file है डेस्कटॉप में वो सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करने के बाद ओपन करिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एम बी आर है, बायोस है और start, just go for start. और यहाँ पर write in I S O image mode है, ओके और यस यस। यहाँ पर एक वार्निंग आ गया, जो भी आपका पेन ड्राइव में डेटा रहेगी वो पेन ड्राइव का डेटा पूरा इरेज हो जाएगी। तो बूटेबल करने के लिए पहले जो भी डेटा आपका पेन ड्राइव में है वो दूसरा पेन ड्राइव में कॉपी कर लीजिए। उसके बाद में ही आप लोग कंप्यूटर को लगा के पूरा जो पेन ड्राइव है वो बूट कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए कंप्लीट हो गई मेरी LINUX Mint I S O file जो भी था वो पूरा मैं बूट बूट कर ली और कंप्लीट हो गई। और यहाँ पर देख सकते हैं मेरा पेन ड्राइव का नेम चेंज हो गया LINUX MINT. अब हमारा सिस्टम को हम लोग रीस्टार्ट करना पड़ेगा, तो रीस्टार्ट कर लीजिए, रीस्टार्ट।
रीस्टार्टिंग सिस्टम अभी मैं रीस्टार्ट करी तो रीस्टार्ट हो रही। तो रीस्टार्ट होने के बाद एफ नाइन क्लिक करिए। एफ नाइन क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बूट ऑप्शन मेन्यू आ जाएगी। तो आपका जो भी पेन ड्राइव है, सैंड डिस्क, जैसे कि मेरा सैंड डिस्क है, उस पर सेलेक्ट करके एंटर मारिए। और यहाँ पर start Linux Mint twenty one point two आ गया, तो सिक्सटी फोर बिट का है फर्स्ट वन, फर्स्ट ऑप्शन, वो एंटर करिए और यहाँ पर आपको बूट कंप्लीट हो जाएगी। और अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर LINUX MINT का आइकॉन आ गया। तो मेरा Linux Mint almost installation process end पे है। ये इतना अच्छा फीचर्स है LINUX MINT का, जैसे कि हम लोग मोबाइल में जैसे ऑपरेट करते वैसे ही है। यहाँ पर पूरा एडवांस फीचर्स है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कैलकुलेटर है और जो भी आपको चाहिए ऐप्स और जो भी है वो आप लोग यहाँ पर एक बार पूरा देख लीजिए। फीचर्स बहुत अच्छा फीचर्स है और मैं तो बहुत एंजॉय करी ये। प्रोफेशनली ये मैं रिकमेंड नहीं करूँगी, पर ओके बहुत अच्छा है। तो होप ये नया LINUX ओएस का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो please subscribe my channel. Thank you.